आज की वीडियो में बात करेंगे कि वह कौन कौन सी भूमियाँ हैं जिस पर कि आप जो है भूमि धारी के अधिकार प्राप्त नहीं कर पाएंगे। नमस्कार, मैं डॉक्टर राजेश लोधी और आपको इस वीडियो में डिटेल में हम जानकारी देने वाले हैं। तो यहाँ पर बता दें दोस्तों कि आप और हम आए दिन सोशल मीडिया पर देखते हैं कि सरकार द्वारा ये भवन गिरा दिया गया है, उस बिल्डिंग को तोड़ दिया गया है, उस पर बुलडोजर चला दिया गया है। तो ऐसा दोस्तों कानून के अंतर्गत ही होता है और कानून का जो व्यक्ति उल्लंघन करता है, जो है गैर कानूनी तरीके से उस भूमि पर अपना कब्जा करता है, अपना मकान बना लेता है, अतिक्रमण कर लेता है, तो जो है कानून के तहत जो है उस भवन को गिराने का अधिकार जो है रहता है। तो आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि कौन-कौन सी भूमियों पर भूमि स्वामी के अधिकार जो है कानून के तहत लागू नहीं होते हैं। तो डिटेल में हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और जो है हमें फॉलो और सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों डिटेल में बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बताना चाहेंगे सीपीसी के सेक्शन नियम 132 के तहत वे भूमियां जिन पर की भूमिधारी के अधिकार जो है लागू नहीं होंगे, तो वे कौन-कौन सी भूमियां हैं उनके बारे में एक एक करके आपको डिटेल में हम बताने वाले हैं। तो सबसे पहला है दोस्तों पशुचर की भूमि। पशुचर की भूमि मतलब कि दोस्तों वह भूमि जो कि जिस पशुचारण के काम में आती है। गांवों में अक्सर दोस्तों देखा जाता है कि गाय भैंस जो पशु होते हैं उनको चराने के लिए गवर्नमेंट द्वारा अलग से पशु चर की भूमि जो है दी जाती है, जिसमें कि सिर्फ आप पशुओं को चरा सकते हैं, उनको घास वगैरह जो भी है खिला सकते हैं। और गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में भी वह भूमि पशुचर भूमि के नाम से दर्ज होती है। अगर कोई व्यक्ति इस प्रकार की भूमि पर कब्जा करता है, उस पर अतिक्रमण करता है, उस पर कोई मकान बनाने की कोशिश करता है या फिर उस पर उसको हाँक करके कृषि कार्य करने की कोशिश करता है या फिर उसने मकान बना लिया होता है, तो गवर्नमेंट को, सरकार को यह अधिकार है कि वह कोर्ट के आदेश पर जो है उस भूमि से कब्जा हटाए, उसका मकान को तोड़ दे और जो है उसको वहां से बेदखल कर दे। तो इस प्रकार की भूमि पर अगर कोई व्यक्ति कब्जा करता है तो उसको जो है वहां से बेदखल किया जा सकता है। और दोस्तों दूसरा है जिस पर पानी बह रहा हो, मतलब कि ऐसी भूमि जिस पर पानी बह रहा हो उस भूमि पर जो है कोई व्यक्ति अगर कब्जा कर लेता है तो वह जो है गवर्नमेंट उस व्यक्ति को वहां से बेदखल कर सकती है, उसको हटा सकती है। अब पानी बहने से मतलब है, मान लीजिए कोई दलदल भूमि है दोस्तों, जिस भूमि पर कोई फसल जैसे लोग लगाते हैं, जैसे सिंगाड़ा हुआ, इस प्रकार की फसल लगाई जाती है, तो ऐसी भूमि पर भी अगर कोई व्यक्ति कब्जा कर लेता है तो उसको भी इस सेक्शन के तहत बेदखल कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर बताना चाहेंगे तीसरा है कृषि कार्य नहीं किए जाने वाली भूमि, मतलब कि जिस भूमि में खेती नहीं हो सकती है ऐसी भूमि पर अगर कोई व्यक्ति खेती करता है, उस पर कब्जा करता है, उस पर अतिक्रमण करता है, तो ऐसी भूमि पर से भी बेदखल कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर बताना चाहेंगे ग्राम या ग्राम सभा की वन भूमि, मतलब कि दोस्तों गांवों में पेड़ पौधे लगाने के लिए अलग से ग्राम सभा या ग्राम पंचायत द्वारा जो है एक भूमि को निश्चित कर दिया जाता है कि इस भूमि पर जो है पेड़ पौधे लगाए जाएंगे ग्राम पंचायत के द्वारा और उसका जो है रख रखाव किया जाएगा। अगर ऐसी भूमि पर कोई व्यक्ति कब्जा कर लेता है, उस पर कोई मकान बनाने की कोशिश करता है या फिर उस पर अतिक्रमण करता है, तो ऐसी भूमि से भी उस व्यक्ति को बेदखल कर दिया जाएगा। अब नेक्स्ट है फौजी पड़ाव की भूमि, मतलब कि जहां पर कोई आर्मी का कोई कैंप लगा हुआ है, जहां पर भूमि, ऐसी भूमि जिस पर कि फौजी रहते हैं, मिलिट्री रहती है, इंडियन आर्मी रहती है और अपना जो है वहां पर ट्रेनिंग का काम करती है, अपना पड़ाव डालती है, तो ऐसी भूमि पर भी अगर कोई व्यक्ति कब्जा कर लेता है, उस पर अतिक्रमण करता है, उस पर कोई भवन निर्माण करता है या कोई भी कृषि कार्य करने की कोशिश करता है, तो ऐसी भूमि से भी उस व्यक्ति को बेदखल कर दिया जाएगा। और दोस्तों आखिरी है रेल या नहर सीमाओं की भूमि। मान लीजिए रेल की पटरी के पास में कोई जगह पड़ी हुई है और उस जगह पर अगर कोई व्यक्ति अतिक्रमण कर लेता है, झुग्गी बस्ती बना लेता है और लोग बाग वहां पर रहने लगते हैं। अक्सर हम दोस्तों ये जो परेशानी है, ये जो प्रॉब्लम है, हम भारत के अंदर कई जगहों पर देख सकते हैं। लोग रेल की पटरियों पर अतिक्रमण कर लेते हैं और पटरियों के किनारे ही झुग्गी बस्तियां बना लेते हैं और फिर जो है आगे चल के काफ़ी ज़्यादा समस्या आती है। तो ऐसी भूमि जो रेल की पटरियों के आसपास, रेल की पटरियों की सीमाओं के आसपास और कोई व्यक्ति उस पर अतिक्रमण करता है तो उसको भी शासन द्वारा हटा दिया जाएगा। या फिर कोई नदी है, नदी के किनारे पर अगर कोई व्यक्ति अतिक्रमण करता है, उस पर कोई निर्माण कार्य करता है, तो उसको भी दोस्तों सरकार के द्वारा हटा दिया जाएगा। तो आज की वीडियो में हमने आपको डिटेल में बताया कि वे कौन सी भूमियां हैं जिन पर कि कोई व्यक्ति अगर अतिक्रमण कर लेता है तो उसको जो है वहां से हटा दिया जाएगा, वहां से उसको बेदखल कर दिया जाएगा। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और हमें फॉलो और सब्सक्राइब भी जरूर करें दोस्तों।